Hello my dear students, welcome back. So all the best for exam. कल ही आप लोगों का एग्ज़ाम है और आ, कुछ लोगों का रिक्वेस्ट आया था कि सर 2021 का जो Question Paper है ना उसके भी सॉल्यूशन थोड़े प्रोवाइड करा दीजिए। तो ये आ, कल एग्ज़ाम है तो आज तो यार पूरे सॉल्यूशन नहीं हो पाएंगे, पूरा रिकॉर्ड करने में भी टाइम लगता है। तो क्वेश्चन नंबर वन को अपन कोशिश करेंगे कि कम्प्लीटली सॉल्व हो जाए, ठीक है। और मुझे पता है आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है क्योंकि 2019 का जो Question Paper था वो ऑलमोस्ट हमने सॉल्व कर दिया है। 16 मार्क्स के भी क्वेश्चन हमने किए थे, 6 मार्क्स के भी किए थे। जो हमने पूछ आपसे पूछा गया था कि कौन कौन से क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं, सारे क्वेश्चन आप लोगों ने जो बताए थे वो सभी को हमने इस वीडियो पे, इस चैनल पे अपलोड कर रखा है। उसके बाद कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप लोगों को साथ ही साथ मैंने बताए हुए हैं, है ना। तो अच्छे से प्रिपरेशन करो, कल एग्जाम है, all the best for exam. ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो होगा अच्छा होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है आपका, मैं एक बार पेपर दिखा देता हूँ आपको। हाँ जी, ये Question Paper था आपका, है ना। This was the question paper twenty twenty one twenty twenty two session का है ये। और इसमें जिस ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के आए हुए थे, है ना। तो question question paper last year का भी सिंपल था, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। आ, कोई बहुत बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन कुछ होते हैं वैसे नहीं है इसमें, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। और इसके न्यूटन रैप्सन से रिलेटेड क्वेश्चन आप पढ़ लेना, ठीक है। आप देख रहे हो 2021 में भी और 2019 में भी गॉस सिडल मेथड से रिलेटेड क्वेश्चन आया है। तो Gauss Seidel method, Gauss Jacobi method, ये दोनों अच्छे से कर लेना, है ना। और न्यूटन रैप्सन मेथड से रिलेटेड आपको दो नंबर में भी क्वेश्चन आया है यहाँ पे और एट मार्क्स में भी क्वेश्चन आप लोगों के आया है, तो ये अच्छे से कर लेना आप, है ना। तो न्यूटन रैप्सन हो गया, हो सकता है इस बार रेगुलर फालसी दे दे, है ना, तो इस वजह से वो वो तैयारी रखनी है। और यूलर्स मेथड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रंगे गुट्टा और यूलर्स मेथड जो है, इन दोनों में से क्वेश्चन आने के हमेशा चांसेस रहते हैं, तो ये दोनों अच्छे से कर लेना। यूलर्स मेथड में भी मॉडिफाइड यूलर देख लेना एक बार, है ना, और रिवाइज्ड यूलर देख लेना, तो उसके भी चांसेस रहते हैं। और एक और चीज़, ये जो है ना, क्या नाम है, ट्रेपिजॉइडल और सिम्पसन्स वन थर्ड या थ्री एट रूल, इनमें से भी बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इसको एक बार विजिट कर लेना। इससे रिलेटेड मैंने क्वेश्चन आप लोगों को बताए भी हुए हैं, पिछले साल जो क्वेश्चन आया उसको सॉल्व भी किया हुआ है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी मैंने इस चैनल पे ऑलरेडी लास्ट वीडियो शायद इसी पे है, सिक्सटीन मार्क्स में आया था ये question last year, regression coefficient निकालने के लिए, जिसमें B of B x y और बी वाई एक्स निकालना है आपको। सो वो सारी चीज़ें आप लोगों को ऑलरेडी मैंने दे रखी है, है ना। और line of regression x on y on y on x, ये सारा सॉल्यूशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है ये कर लेना, ये रेगुलरली एग्जाम में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सब सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आप कर सकते हो, ये आएंगे ही। तो अब शुरू करते हैं हम लोग, ये जो वन मार्क्स का क्वेश्चन है उसको कंप्लीट करते हैं, ठीक है। हाँ जी, तो दो दो करके क्वेश्चन करते हैं हम। यस, तो पहला है rate of convergence of the Newton Raphson method. देखो भाई, जब हम लोग जब कोविड का टाइम चल रहा था तो हम, मैंने आप लोगों को एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आ रहे थे उस टाइम, तो उसमें भी ये क्वेश्चन मैंने आपको कई बार दिया है, rate of convergence of Newton Raphson, regula falsi, है ना, ये सारे दिए हुए थे। तो न्यूटन रैप्सन का कन्वर्जेंस रेट क्या होता है, ट्वाइस, ठीक है, टू होता है। और बाइसेक्शन मेथड का कितना होता है, वन, बाइसेक्शन मेथड का कितना होता है, वन, है ना। और आ, अपना रेगुलर फाल्सी का कितना होता है, रेगुलर फाल्सी और फाल्स फाल्स पोजीशन भी बोलते हैं इसको, इसको 1.618 इस तरीके से कुछ होता है, एक बार चेक कर लेना इसको, ठीक है। तो ये ये तीन चीज़ें आने के चांसेस रहती है, तो ये तुम देख लेना, है ना, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद न्यूटन फॉरवर्ड फॉर्मूले की हेल्प से आपको साइन ऑफ 1.604 निकालना है from using the following data. तो आपके पास x की वैल्यू दे रखी है, मैंने इसको हॉरिजॉन्टली लिखा था, इसको वर्टिकली लिख दिया क्योंकि मुझे टेबल बनाना है। सो ये वैल्यू आपकी x नॉट है, ये वैल्यू x1 है और ये वैल्यू आपके पास x2 है। ये f ऑफ x नॉट है, ये f ऑफ x1 है और ये वाली वैल्यू f ऑफ x2 है, ठीक है। ये आपके पास होगा del f of x naught और ये वैल्यू है आपके पास del square f of x naught और ये है आपके पास del f of x one, ठीक है। सो जो न्यूटन फॉरवर्ड डिफरेंस है, तो फॉरवर्ड डिफरेंस में क्या होता है भाई, एक आगे से सब्ट्रैक्ट करते हैं। सो ये कैसे निकलेगा, del f of x naught, this is this minus this, इसको f of x one minus f of x naught करेंगे, मतलब f of x one minus f of x naught करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। और ये कैसे निकला है, ये निकलेगा f of x two minus f of x one, तो मतलब f of x two minus f of x one, तो वो क्या है zero point one six one two nine three two three minus zero point one six two three zero five four, तो वो आपके पास ये रिजल्ट देगा। तो आई होप ये वाला फर्स्ट ऑर्डर फॉरवर्ड डिफरेंस ये पता लग गया होगा कैसे निकालना है। तो इसी डेल को फर्स्ट ऑर्डर बोलते हैं, इसको डेल स्क्वायर मतलब सेकंड ऑर्डर। तो सेकंड ऑर्डर निकालने के लिए क्या करेंगे, जो सेकंड ऑर्डर के लिए इन दोनों का डिफरेंस लेंगे, इन दोनों का डिफरेंस मतलब del f of x one minus del f of x naught. तो del f of x naught कौन सा है, अभी ये निकाला है, del f f of x one क्या है ये, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से टेबल तो बन जाएगा, टेबल में कोई इशू नहीं है। अब फॉर्मूले को यूज करना है, तो फॉर्मूला क्या कहता है कि एफ ऑफ एक्स, एक्स अभी क्या है, जिस जिस पॉइंट पर मुझे एफ की वैल्यू निकालनी है, तो किस पॉइंट पे निकालनी है ये, Zero point one six four. और एफ क्या है हमारा, साइन, फंक्शन क्या है, साइन, और x की वैल्यू क्या है ये, ठीक है। x की वैल्यू तो मुझे पता लग गई, x की वैल्यू होने वाली है zero point one six zero four. अच्छा x नॉट क्या है, x नॉट ये रहा, है ना, लेकिन मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, एफ ऑफ एक्स नॉट, तो एफ ऑफ एक्स नॉट क्या है ये, है ना, इसको यहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे। देन यू, यू बताता हूँ क्या है, then del f of x naught, del f of x naught कौन सा है, ये रहा del f of x naught, है ना। Then u u minus one upon factorial two, del square f of x naught क्या है, del square of f x naught ये। तो एफ फंक्शन की सारी वैल्यूज तो निकल गई। अब बात, बात आते हैं यू की। यू क्या है, u is equal to x minus x naught upon h. H होता है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस क्या है यहाँ पर देखो एक्सिस में, तो x one minus x naught या x two minus x one, वो होता है एच, मतलब एच मतलब कॉमन डिफरेंस। तो zero point one six one minus zero point one six zero करोगे तो आपके पास सिंपल सी बात है एच की वैल्यू क्या निकलेगी, zero point zero zero one, यहाँ पर कर रखी है, है ना। उसी तरह zero point one six two minus zero point one six one करोगे वो भी कितना आएगा, zero point zero zero one, क्योंकि ये forward difference backward difference equal spaces के लिए होता है। इंटरवल के बीच में अगर इक्वल स्पेसेस है तभी ये फॉरवर्ड डिफरेंस और बैकवर्ड डिफरेंस अप्लाई कर सकते हैं। अगर इक्वल नहीं होगा तो कौन सा अप्लाई करना है, न्यूटन रैप्शन और सॉरी न्यूटन रैप्शन नहीं, Lagrange, Lagrange and Newton divided difference, है ना, वो दोनों यूज होता है। तो खैर अभी वो क्वेश्चन नहीं है, तो हालांकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने कर रखा है लास्ट वीडियो में, लास्ट वीडियोस में जो पिछले साल के Question Paper आए थे। तो अब इसको देख लेते हैं। x की वैल्यू मुझे पता है ये है, x नॉट की वैल्यू क्या है मेरे पास ये है, बस u की वैल्यू निकल जाएगी। तो देखो u की वैल्यू क्या आ गई, x, x दे रखा है हमें, किस पॉइंट पे वैल्यू निकालनी है, zero point one six zero four minus x naught, x naught मतलब ये, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस अपॉन एच, एच क्या है भाई, एच है अपने पास जीरो पॉइंट कहाँ निकाला था, हाँ ये रहा zero point zero zero one, उसको सब्सटीट्यूट किया तो अपने पास u की वैल्यू क्या आ रही है, u की वैल्यू जो भी आएगी, हाँ जीरो पॉइंट फोर ही आ रही है, ठीक है। यहाँ पर h की value zero point zero zero one substitute करेंगे तो it will be zero point four, तो u की वैल्यू अपने पास होगी है जीरो पॉइंट फोर, u की वैल्यू होगी जीरो पॉइंट फोर। अब सब्सटीट्यूट कर देते हैं, हमारा आंसर इसमें सब्सटीट्यूट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ सब्सटीट्यूट कर दिया मैंने सारी वैल्यूज, है ना, f of x is equal to f of x naught, f of x naught ये रहा, प्लस यू, यू निकला था zero point four, del f of x naught, ठीक है, plus u zero point four, u minus one, zero point four minus one upon factorial two, multiply by del square f of x naught, del square f of x naught ये रहा। तो इन सभी को प्लग इन करके इसका आंसर निकाल दिया, सम करके, कैलकुलेटर आपको अलाउ होगा तो आंसर ये आ गया, तो ठीक है। आई थिंक ये न्यूटन फॉरवर्ड डिफरेंस आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है rewrite the this differential equation d y by d x plus two y, ये दिया हुआ है d y by d x plus two y equal to one point three e raise to minus x, y of zero is equal to five. इसको मुझे इस फॉर्म में लिखना है। तो d y by d x एक साइड है और बाकी फंक्शन ऑफ x वाई अलग अनदर साइड। तो d of x, d of x y को मैंने इधर ही रखा, बाकी जो यहाँ पर फंक्शन था उसको यहाँ पर आ, दोनों तरफ माइनस टू वाई से सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो अपने पास ये बन गया। तो this is nothing but our f of x y, ठीक है, ये हमारा क्या बन गया एफ ऑफ एक्स वाई। और y of y naught, y of x naught equal to y naught form लाना था, तो एक्स नॉट की वैल्यू तो हमारे पास जीरो है और why not की वैल्यू यहाँ पे फाइव है, तो why not की वैल्यू फाइव, एक्स नॉट की वैल्यू अपनी होगी जीरो, तो ये आ गया y of zero is equal to five. तो ये इसी फॉर्म में लिखना था, बस ये दो नंबर का क्वेश्चन है, इतना डिफिकल्ट नहीं था, है ना। Now D, given that x equal to two y plus four और y is equal to क्या है के एक्स प्लस सिक्स। अब इस k की वैल्यू निकालनी है ताकि ये जो दोनों लाइन रहे ना वो क्या बन रहे, regression line x on y and y on x, और जिससे r की वैल्यू है ना, जिसमें r की वैल्यू 0.5 है, तो अगर r की वैल्यू 0.5 है तो k की वैल्यू क्या होगी। तो भाई सिंपल सा फॉर्मूला है, लास्ट वीडियो में 16 मार्क्स का क्वेश्चन आया था इस पे बेस्ड, है ना। और इस वाले क्वेश्चन 2021 Question Paper में भी लास्ट में आपने देखा होगा रिग्रेशन कॉफिशिएंट पूछा है, तो these are the regression coefficient. तो रिग्रेशन कॉफिशिएंट देखो दो है आपके पास, x on y और वाई ऑन एक्स, जिसको अपन बी एक्स वाई और बी वाई एक्स बोलते हैं, है ना। तो what is the relation between the correlation coefficient and regression coefficient. जो कोरिलेशन कॉफिशिएंट होता है वो ज्योमेट्रिक मीन होता है किन किन का, sorry regression coefficient x on y and y on x, ठीक है। So r is equal to कैसे लिखते हैं, square root of b x y and y b y x. So भाई आर की वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो पॉइंट फाइव दे रखी है, और b y b x y क्या है बताओ, बी एक्स वाई आपके पास है टू, ठीक है ना, ये b x y is equal to क्या है टू, और बी वाई एक्स क्या है जीरो के। तो यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देंगे, देखो इसको पूरा ही सॉल्व कर दिया मैंने। जो रिग्रेशन लाइन लिखते हैं अपन, x on y is equal to x, x minus x bar is equal to b x y y minus y bar. तो इसको इस तरीके से लिख सकते हैं x equal to b x y y और x bar minus y bar, ठीक है। तो ये बी एक्स वाई आपका रिग्रेशन कॉफिशिएंट है, तो बी एक्स वाई को अगर इसके साथ कंपेयर करेंगे, जो इक्वेशन एक दे रखी है x equal to two y plus four, तो इससे हमारे पास बी वाई एक्स वाई की वैल्यू क्या आ गई टू। उसी तरह वाई ऑन एक्स में क्या करेंगे, y minus y bar is equal to b y x x minus x bar. So इसको भी थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया तो y is equal to क्या आ गया, b y x x plus y bar minus x bar. So इसको इसके साथ कंपेयर करेंगे तो बी वाई एक्स की वैल्यू क्या हमारे पास क्या आएगी के। तो बस जस्ट सिंपली वही फॉर्मूला यूज करेंगे जो हमने किया था।
आर इज इक्वल टू क्या है, under the square root of B x y B y x. यहाँ पर आ गया two k is equal to zero point five है, इसको वन बाई टू लिख सकते हैं, स्क्वायर कर देते हैं both side, so one upon four, यहाँ पर टू के डिवाइड कर देंगे, के की वैल्यू क्या आ गई है one one upon eight, so value of k is zero point one two five. बहुत सिंपल था। इसके बाद ई देखो, the coin is toss three times, एक कॉइन को थ्री टाइम टॉस किया है, what is the probability of three heads, three heads आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो एक तो तरीका इसमें दिया हुआ है कि एक टाइम पे जब ट्रायल करेंगे, जब टॉस करेंगे तो हेड आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है वन बाई टू, तो दूसरी बार करेंगे तब भी वन बाई टू और तीसरी बार करेंगे तब भी वन बाई टू, तो तीनों टाइम हेड आए तो उसकी क्या प्रोबेबिलिटी आएगी भाई वन बाई एट। अगर ऐसे भी नहीं समझ आ रहा तो ऐसे समझ सकते हो आप कि सैंपल स्पेस थ्री बार टॉस करूंगा तो क्या बनेगा बताओ, एच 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 है ना, ऐसे लिख सकते हो आप, H H H tail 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 tail, ठीक है, फिर H H tail tail, H H tail tail, है ना, then tail head tail head tail head tail, ठीक है। अब ये टोटल सैंपल स्पेस बना है जब मैं थ्री टाइम्स टॉस करूंगा तो इन आठ में से कोई ना कोई एक ऑप्शन एक आ, हमेशा ही आएगा। तो उन्होंने बोला है आ, कि all time three three times three head है, थ्री बार टॉस कर रहा हूँ भाई और तीनों टाइम हेड है, तो तीनों टाइम हेड आने का क्या पॉसिबिलिटी, केवल एक ही है, this this only this one out of कितने एट, तो ऐसे समझ सकते हो one by eight will be the answer, ठीक है। अब now what is the meaning of probability in the statistics, probability of क्या होता है, probability is nothing the measure of likelihood of an event to be happen. एक इवेंट होने के क्या पॉसिबिलिटी है, उसकी कितनी पॉसिबिलिटी है स्टैटिस्टिक्स uh, में, वो उस वो प्रोबेबिलिटी क्या कहलाता है, ठीक है। तो it measures the certainty of event, event की क्या इवेंट होने की पॉसिबिलिटी है वो कौन बताता है, probability. The formula for probability is given by, you know, uh, probability of any event is nothing but number of favorable outcomes upon total number of outcomes, ठीक है। तो ये सिंपल सा जस्ट फॉर्मूला यूज करना था और कुछ नहीं। अब जी पे आ जाते हैं। जी क्या कह रहा है कि variance of the Bernoulli trial अगर आ, हमें निकालना है, अगर पी दिया हुआ है, पी मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस दिया हुआ है, तो भाई सिंपल सी बात है, वेरिएंस ऑफ बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, पी क्यू होता है, क्यू मतलब वन माइनस पी ऐसे लिख सकते हो, पी क्योंकि प्रोबेबिलिटी बाइनोमियल बर्नौली में ये डिफरेंस है, बाइनोमियल में अपन दो वेरिएबल लेके चलते हैं, उसमें भी हालांकि p plus q is equal to one होता है, जिससे q is equal to one minus p हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर लेकिन यहाँ पर केवल एक ही है आपके पास, सो वेरिएंस क्या हो जाएगा p one minus p, so p की वैल्यू आपके पास क्या है जीरो पॉइंट थ्री, पी की वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री सब्सटीट्यूट की तो वेरिएंस क्या आ जाएगा zero point three one minus zero point three मतलब जीरो पॉइंट टू वन, तो वेरिएंस क्या हो गया सिंपली जीरो पॉइंट टू वन, इसमें इतना सोचना ही नहीं था। नाउ एच, एच क्या कह रहा है कि प्राइमरी फिलोसॉफिकल डिफरेंस क्या होता है पैरामीटर, किस किस के पैरामीटर में, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन और क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, पीडीएफ और सीडीएफ में क्या डिफरेंस होता है। तो सिंपल सी बात है, ये जो डिफरेंस होता है इन दोनों के बीच में PDF CDF, that is totally depending upon the random variable, किस तरीके से रैंडम वेरिएबल को डिफाइन किया है। तो पीडीएफ में अपन क्या करते हैं, जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है उसमें क्या करते हैं कि जो रैंडम वेरिएबल की वैल्यू जो है ना वो स्पेसिफिक वैल्यू एक पर्टिकुलर रेंज में लेते हैं, एक specific value P of x equal to R, ठीक है, P of x equal to R मतलब आर एक्स इक्वल टू क्या हो, एक्स जो वेरिएबल हो दैट इज स्पेसिफिकली आर। लेकिन यही क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है अपने पास, P of x less than equal to R लेते हैं, अगर आपको ध्यान होगा, है ना। इसमें लेते हैं probability x is less than equal to R, और इसमें क्या होता है probability exactly x equal to R. तो ये चीज़ आपको थोड़े से आ, आ, समझना पड़ेगा, है ना। तो ये पीडीएफ के लिए है ये वाला केस, और ये वाला केस सीडीएफ के लिए। दूसरा क्या है अपने पास, हाँ यहाँ पर लिखा हुआ है देखो, random variable is less than और इक्वल टू सर्टेन वैल्यू, ठीक है। तो random variable less than और इक्वल टू सर्टेन वैल्यू, जो सर्टेन वैल्यू है वो आर कह रहे हैं अपन यहाँ पे। पीडीएफ में जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका लोकेशन या शेप किस पे डिपेंड करता है, मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन पे। किस तरह का मीन और कितना मीन है और कितना स्टैंडर्ड डेविएशन, उसके हिसाब से डिसाइड होता है कि उसका जो शेप बनेगा या लोकेशन होगा डिस्ट्रीब्यूशन का वो कहाँ होगा, ठीक है। लेकिन सीडीएफ में क्या होता है आपके पास, जब रैंडम वेरिएबल की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो प्रोबेबिलिटी किस तरीके से आ रहा है, तो उस पर डिपेंड करता है आपका शेप सीडीएफ का। सो ये बहुत ही सिंपल सा डिफरेंस है दो, इन दोनों के बीच में। तो दो मार्क्स का डिफरेंस था, दो मार्क्स का क्वेश्चन था, तो दो डिफरेंसेस आप लोगों के लिए दे दिए, और बाकी आप चेक कर सकते हो। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास मीन ऑफ हाइपरजियोमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन। तो मीन ऑफ हाइपरजियोमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, N K by N, where small N क्या होता है, सैंपल साइज, है ना, और कैपिटल एन क्या होता है, पूरा पॉपुलेशन का साइज। ये आपका जो है दैट इज टोटल पॉपुलेशन, उसमें से इतना सैंपल लिया है, तो इसका जो this is size of complete population, और ये जो साइज, ये जो स्मॉल एन है that is the size of sample. उसमें से के क्या है, K is the number of success state in the population. Population में कितने नंबर ऑफ सक्सेस स्टेट्स कितने हैं, दैट इज के। सो वो इसमें जो हाइपरजियोमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन में एम में जो मीन होगा that is the combination of these three, N K by N. अच्छा, एक और ये भी पूछा जा सकता है, मीन तो पूछ ले, क्या पता अगली बार वेरिएंस पूछ ले, है ना। तो वेरिएंस ऑफ हाइपरजियोमेट्रिक फंक्शन क्या होता है, simply N multiply by K multiply by capital N minus capital K multiply by capital N minus N upon N capital N square multiply by capital N minus one, ठीक है। तो कैपिटल एन बहुत बार आ रहा है, कैपिटल एन मैंने बता दिया है। कैपिटल एन क्या है, total size of the population, population की पूरी साइज, और स्मॉल एन क्या है, जो सैंपल है उसकी साइज, ठीक है। तो ये वेरिएंस हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये चीज़ें दो फॉर्मूले आपको ध्यान रखनी पड़ेंगे, याद रखने ही पड़ेंगे। अब ये आई होप लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन का, और सारी क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, तो अच्छे से प्रिपरेशन आप लोग कर लेना। एंड प्लीज़ यार मैं बार बार भूल जाता हूँ, don't forget to subscribe the channel, ठीक है, वो सब्सक्राइब कर दो ताकि आगे और इन्फॉर्मेशन मिल सके आप लोगों को। अच्छा, bag contain four white, five red and six blue balls, ठीक है। Three balls are drawn at random from the bag, the probability that all of them are red, सारे के सारे रेड हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। तो सबसे पहले तो क्योंकि प्रोबेबिलिटी निकालना है तो प्रोबेबिलिटी क्या होता है, number of favourable outcomes upon total number of outcomes. तो पहले टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स निकाल लेते हैं, उसके बाद हम फेवरेबल आउटकम्स निकालेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स निकालने के लिए क्या करेंगे, total number of ways to draw three balls from fifteen ball, fifteen है ना टोटल, गिन के देख लो ना, six plus four plus five that is fifteen. Fifteen ball में से मुझे तीन बॉल पिक करने हैं, ओके। सो ये टोटल वेज हुए तीन बॉल ड्रॉ करने के, तो फिफ्टीन सी थ्री, तो फिफ्टीन सी थ्री क्या हो गया, factorial fifteen upon factorial three factorial fifteen minus three, है ना, ये लिखते हो ना इस तरीके से, फिफ्टीन सी थ्री कॉम्बिनेशन बना रहे हैं। So factorial fifteen upon factorial three factorial fifteen minus three, तो ये आपके पास हो गया factorial fifteen upon factorial three factorial twelve, ठीक है। तो ये आ जाएगा अपने पास four hundred and fifty five, four hundred fifty five total ways हैं जिससे कि मैं पंद्रह बॉल में से तीन बॉल निकाल सकता हूँ। अच्छा, अब बात आती है कि रेड बॉल होना चाहिए वो, है ना। तो number of ways to draw three red balls from five red ball, और टोटल रेड बॉल कितने हैं, फाइव हैं, तो फाइव में से तीन रेड बॉल निकालने की क्या नंबर ऑफ वेज है, so that will be N C five. जैसे यहाँ पर एन सी थ्री किया, फिफ्टीन सी थ्री किया, वैसे यहाँ पे एन की वैल्यू फाइव हो गई क्योंकि टोटल फाइव रेड बॉल है, फाइव रेड बॉल में से थ्री रेड बॉल निकालने हैं, तो that will be factorial five upon factorial three factorial five minus three, जो कि हो जाएगा टेन, ठीक है। तो तो ये हो गया आपके पास फेवरेबल आउटकम, ये हो गया total number of outcome. Favourable outcome को टोटल नंबर ऑफ आउटकम से डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास ऑल थ्री रेड बॉल हो जाएगा। तो दिस इज द आंसर। तो जीरो पॉइंट जीरो इसका करके देख लेना आप एक बार, zero point zero two two is the, या ऐसे कह लो टू पॉइंट टू परसेंट चांस है कि तीनों तीनों बॉल अगर जो मैं निकालूंगा वो क्या होगा, रेड ही होगा आउट ऑफ फिफ्टीन बॉल, ठीक है। सो आई होप ये कंप्लीट टेन क्वेश्चन आप लोगों को समझ आ गए होंगे and all the best for your exam यार, अच्छे से एग्जाम देना। और हाँ, don't forget to share your question paper, क्योंकि मेरे जो सोर्स हैं वो क्वेश्चन आप ही हो, है ना। तो Question Paper शेयर करना मत भूलना, ताकि नेक्स्ट ईयर अगर एग्ज़ाम होता है तो फिर उसके भी इस साल के जो Question Paper है उसको भी मैं प्रोवाइड करा सकूं। तो मेल आईडी मेरा आपको description box में मिल जाएगा, वहां से आप मेल आईडी देख सकते हो। Question Paper जैसे ही Question Paper कंप्लीट होता है, एग्जाम होता है, तो मुझे Question Paper सेंड करना, तो so that I can see कि मैंने जो मेहनत की है या आप लोगों ने जो मेहनत की है वो कितना हद तक सही और सक्सेस रहा है। So thank you so much, see you in the next video.